नमस्कार, मैं सिमरन और आप देख रहे हैं my Bharat news. Bollywood superstar Salman Khan इन दिनों अपनी अगली फिल्म कभी ईद कभी दिवाली को लेकर सुर्खियों में हैं। सुपरस्टार सलमान खान की इस फिल्म में साउथ फिल्म अदाकारा पूजा हेगड़े नजर आने वाली हैं। राधे श्याम, बीस्ट और आचार्य जैसी बिग बजट साउथ फिल्मों का हिस्सा बनने के बाद अदाकारा पूजा हेगड़े के हाथ बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान की मल्टी स्टारर फिल्म लगी है, जिसकी शूटिंग अदाकारा ने आज ही मुंबई में शुरू भी कर दी है। सुपरस्टार सलमान खान संग सिल्वर स्क्रीन शेयर करने की खुशी अदाकारा पूजा हेगड़े ने खुद सोशल मीडिया के जरिए बयां की है। अदाकारा ने हाल ही में फिल्म कभी ईद कभी दिवाली के सेट से अपनी पहली तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की है। दिलचस्प बात तो ये है कि शेयर की गई इस तस्वीर में अदाकारा पूजा हेगड़े सुपरस्टार सलमान खान का लक्की Bracelet पहने दिखी। ये तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर पूजा हेगड़े ने लिखा कि शूट शुरू हो चुका है। पूजा हेगड़े की ये तस्वीर इस वक्त हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींच रही है। इस तस्वीर पर कमेंट कर अदाकारा के फैंस उनकी जमकर तारीफ भी कर रहे हैं। ये तस्वीर आप भी यहाँ देख सकते हैं। सामने आ रही मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म की शूटिंग मुंबई में ही शुरू हो गई है, जहां मेकर्स ने दो विशाल सेट बनवाए हैं, जिसमें से एक सेट मेट्रो का है। सुनने में आया है कि मेट्रो में फिल्म की शूटिंग करना खासा मुश्किल था। इस दौरान भीड़ को संभालना मेकर्स के लिए बड़ा चैलेंज था। इस वजह को ध्यान में रखते हुए निर्माताओं ने मेट्रो का ही एक बड़ा सेट बनवाया है, जिसमें फिल्म के कुछ हिस्से शूट होंगे। सुपरस्टार सलमान खान की इस फिल्म में पूजा हेगड़े लीड रोल में हैं, जबकि उनके साथ सलमान खान के जीजा आयुष शर्मा और एक्टर जहीर इकबाल भी अहम किरदारों में नजर आएंगे। ताजा रिपोर्ट की माने तो इस फिल्म में बिग बॉस तेरह फेम पंजाबी सिंगर और actress शहनाज गिल की भी एंट्री हो चुकी है। अदाकारा फिल्म में आयुष शर्मा के अपोजिट नजर आने वाली हैं। इस फिल्म के निर्देशक फरहाद सामजी हैं। इस फिल्म को मेकर्स दिसंबर तक रिलीज करने की तैयारी में हैं। फिलहाल इतना ही, देखते रहें my Bharat news.